नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel diploma मस्ती में। तो फ्रेंड्स, आज हम यहाँ पे स्टार्ट कर चुके हैं जो है कि पेयजल आपूर्ति तथा अवजल निपटान इंजीनियरिंग, जिसका जो आपका इस सेमेस्टर में अगर देखा जाए तो नाम चेंज हो गया है, water and waste water waste water engineering हो गया है। ठीक है, इसको हम पहले जो है कि पीएचई के नाम से जाने जानते थे, पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग। तो सबसे पहले हम जो है कि शुरुआत से स्टार्ट करेंगे, चैप्टर नंबर वन आज हम देखेंगे, उसके बाद हम ऐसे ही सीरीज आती रहेगी और जो है कि पूरे सिलेबस को हम कवर करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं वीडियो की तरफ। यह आपका जो है कि दो पार्ट में है, जो भाग वन है आपका है वाटर सप्लाई इंजीनियरिंग है। ठीक है, उसके बाद सेकेंड पार्ट हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम पार्ट वन देखते हैं। तो चैप्टर नंबर वन आपका है पेयजल आवश्यकता तथा उपयोग। ठीक है, पेयजल की क्या आवश्यकता है, जो वाटर जो है उसका क्या आवश्यकता है और उसका क्या हमारे दैनिक जीवन में उपयोग है। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिर ये आपका चैप्टर नंबर वन है। हम सबको पता है कि जो है कि एक व्यक्ति को जो है कि इस पृथ्वी पर जीवित रहने के लिए जो है कि उसको वायु के पश्चात जो है कि जल की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, प्रकृति की तरफ से जो है कि ये आपका जो है कि एक प्राणधारियों को एक अनुपम व मुक्त उपहार है। ठीक है, पानी मिलने पर जो है कि मानव चिल्लाने लगता है और पशु जो है कि जो पानी न मिलने पे मानव जो है कि चिल्लाने लगता है। पशु पक्षी जो है गर्दन लटका देते हैं और पेड़ पौधे क्या हो जाते हैं आपके कुमला जाते हैं, यानी जो है कि मुरझाने लगते हैं। ठीक है, तो वाटर जो होता है सबके जीवन में, वो आपका पक्षी हो, आदमी हो या फिर पेड़ पौधे हो, सबके लिए आवश्यक होता है। ठीक है, तो ये हमारी ज़रूरतें हैं वाटर की। और वाटर की अगर बात करी जाए तो पहले जो आपका जो होता था पानी अगर यूज की बात करी जाए तो पानी के पीने के अतिरिक्त जो है पानी की जो आवश्यकता होती है, स्नान करने के लिए, कपड़े धोने के लिए, भोजन पकाने और अन्य कार्यों के लिए भी पड़ती है। ठीक है, प्राचीन कालों से जो है कि मनुष्य ने पानी की आवश्यकता को देखते हुए जल स्रोतों के समीप ही बसना आरंभ किया। ठीक है, तो अब आप भी जितने भी अभी भी जो है कि जितने भी जो सिटीज़ हैं, मेट्रोपॉलिटन सिटीज़, उनको देखेंगे तो वे जो है कि अधिकतर जो सिटी हैं वो नदियों के किनारे ही बसे हुए हैं, पानी के किनारे ही बसे हुए हैं। ठीक है, तो ये प्राचीन काल से ही चलता आ रहा है, सबको जो है कि वाटर की ज़रूरत है। और यहाँ पे जब देखते हैं फ्रेंड्स कि ये जो पानी पहले जो जल की आवश्यकता थी केवल घरेलू कार्य के लिए हुआ करती थी। ठीक है, लेकिन अब की बात करी जाए तो अब मनुष्य क्या हो गया है, सभ्य हो गया है और जो है कि उसने इतना विकास कर लिया है कि जल की जो खपत है बढ़ गई है। ठीक है, अन्य कार्यों के लिए भी जल की मांग होने लगी है। ठीक है, आज का जो वैज्ञानिक युग है इसमें पानी की जो मांग है सिंचाई के अतिरिक्त जो है कि उद्योगों में, कल कारखानों में, विभिन्न व्यवसायों, पार्क, अग्निशमन, सड़कों की सफाई तथा फ्लश प्रणाली के लिए भी होने लगी है। पहले जब उतना जो है कि हमारा जो जो समाज है उतना विकसित नहीं था। तो उस समय जो है कि सिर्फ पानी का यूज किया जाता है खाने पीने के लिए और नहाने धोने के लिए यूज किया जाता है। बट आज के जो आपका वैज्ञानिक युग है, इसमें जो है कि फ्लश प्रणाली जो आपकी आ चुकी है, इसके लिए भी वाटर का उपयोग किया जाता है। सड़कों की सफाई के लिए सड़कें बन गई तो सड़कों की सफाई के लिए भी उपयोग होने लगा। अग्निशमन के लिए भी, यानी बहुत सारी जो आवश्यकता है वाटर की वो बढ़ गई है अब पहले की अपेक्षा अगर देखी जाए, ठीक है। तो जो एक आपका किसी भी नगर को जो है कि नगर में जो है कि नगर पालिकाओं या जल विभाग द्वारा जल की आपूर्ति आधुनिक ढंग पर व्यवस्था की जाती है। नगर की जनसंख्या को ध्यान में रखकर पानी की आवश्यक मात्रा जो है जल स्रोतों से निकाली जाती है। पानी पीने के लिए नदियों में अंतर्ग्राही बनाए जाते हैं। तो अंतर्ग्राही जो आपका है इंटेक्स, इसको हम आगे चैप्टर्स में देखेंगे जो कि आने वाला है, ठीक है। इंटेक्स बनाए जाते हैं नदियों के किनारे, जिससे जो है कि वहाँ से वाटर को निकाला जाता है, ठीक है। ट्यूबवेल हो गया, आपको ट्यूबवेल जो है कि खोदे जा रहे हैं, ठीक है। और ये जो पानी होता है, यानी जो आपका कच्चा पानी होता है, उसको सबसे पहले क्या किया जाता है, जलकल, वाटर जो वर्क्स होता है वहाँ तक लाया जाता है, वाटर वर्क्स तक लाया जाता है। उसके बाद अशुद्धियाँ जो होती हैं वाटर वर्क्स में अशुद्धियों से जो है कि जल को मुक्त किया जाता है, ठीक है। और भूमिगत पाइपों द्वारा उचित दाब पर नगर के विभिन्न भागों को सप्लाई कर दिया जाता है, ठीक है। और अतिरिक्त मांग और आपात स्थिति से निपटने के लिए कुछ पानी भंडारण टैंकों में जो है कि स्टोर कर लिया जाता है। तो ये आपका ओवरऑल प्रोसेस है जिसके बारे में जो है कि हम डिटेल से आगे चैप्टर्सों में पढ़ेंगे कि किस तरीके से जो है कि हम वाटर को नदियों से या फिर जो है कि नहरों से निकालते हैं और उसकी सफाई किस तरीके से की जाती है, ठीक है, और उसको किस तरह से सप्लाई किया जाता है। तो यही इस जो है कि आपको इस बुक में आपको पढ़ना है। उसके बाद देख लेते हैं फ्रेंड्स कि जो आपका एक जो इंजीनियर होता है उसके क्या जिम्मेदारी होती है इसके रिस्पेक्ट में। तो एक जो जल आपूर्ति अभियंता होता है वो को नगरों को जल सप्लाई करते समय यह सुनिश्चित करना होता है कि पेयजल जो है सभी प्रकार की निलंबित व घुलनशील अशुद्धियों से साफ पाक होना चाहिए, ठीक है। यह पूर्णतः शुद्ध होना चाहिए, इसमें कोई गंध, रंग और जो है कि कुछ स्वाद यानी बैड टेस्ट नहीं होनी चाहिए। इसका तापमान उतना होना चाहिए जितना जो है कि एक्सेप्टेबल हो और जो है कि दूषित जल के सेवन से फैलने वाली बीमारियों जैसे हैजा है, पेचिश, जठर आंत्रशोथ के अणुओं से मुक्त होना चाहिए, ताकि जो उपभोग करने वाला है वह पूर्ण विश्वास से बिना जो है कि रोग भय के इस पानी का उपयोग कर सके। तो ये एक इंजीनियर की इंजीनियर का जो है कि रिस्पॉन्सिबल होता है, उत्तरदायित्व होता है।
तो यहाँ पे हमने जो है कि नीड, जो वाटर की नीड है यानी वाटर की आवश्यकता है, उसको हमने यहाँ पे देख लिया कि वाटर की जो है कि हमारे दैनिक जीवन में किस तरह से उपयोगिता है, ठीक है। तो आजकल जब आपका जो समाज है, जो आ, जो मानव है, इतना टेक्निकल हो गया है कि वाटर की आवश्यकता जो है बढ़ती जा रही है दिनों दिन, ठीक है। जितना जो है कि हम विकास करेंगे वाटर की आवश्यकता हमारी बढ़ती जा रही है। तो इसको पढ़ने के लिए और जो निपटान वाटर है उसको जो है कि निपटाने के लिए, ठीक है, जो वेस्ट वाटर है उसको निपटाने के लिए आ, इस सिलेबस को जो है कि रेफ़र किया गया है यहाँ पे। जैसा कि मैंने बताया कि जो जल कल होता है जहाँ पे वाटर की क्या की जाती है, सप्लाई करी जाती है, वाटर की जो है कि जो अशुद्धियाँ होती है उसको साफ़ किया जाता है। तो ये आपका जल कल का मैप है। यहाँ पे जल कल जो है कि आपको इमेज में दिख रहा है। आ, इसमें जो है कि क्या किया जाता है, वाटर को लाया जाता है इनटेक से, यानी नहरों से या जो है कि नदियों से में जो है इनटेक्स लगाए जाते हैं अंतर्ग्राही, और वहाँ से पानी जो है पाइप के माध्यम से यहाँ पे आता है, ठीक है, यहाँ पे आएगा और यहाँ पे उस पानी का जो है कि प्योरीफिकेशन होता है, शुद्धिकरण होता है, उसको शुद्ध किया जाता है और यहाँ से फिर जो है कि उचित दाब पर पानी जो है नगरों को सप्लाई कर दी जाती है, ठीक है। तो ये आपका जलकल है, वाटर वर्क्स का इमेज है ये। उपभोक्ता उपभोक्ता जो होते हैं पानी का उपयोग करने के पश्चात सप्लाई जो होती है उसका 80 परसेंट के लगभग जो है पानी दूषित जल के रूप में घरों की जो है कि रसोई, स्नान घर, फ्लश लैट्रिन से बाहर निकलता है, ठीक है। तो ये 80 परसेंट सप्लाई का पानी होता है वो कहाँ से निकलता है, दूषित जल के रूप में घरों की रसोई, स्नान घर और फ्लश लैट्रिन से बाहर निकलता है। यदि इस दूषित पानी का उचित ढंग से निपटान नहीं किया जाता है तो आसपास का वातावरण गंदा हो बना रहता है। तो जो आपका वेस्ट वाटर होता है, ठीक है, वेस्ट वाटर, उसका भी जो है कि निपटान इसी बुक के अंतर्गत जो है कि सेकेंड पार्ट में हम पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पे कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट हम देख लेते हैं। कुछ जो पेयजल होता है आपका, पेयजल प्रत्येक वर्ष जो है कि 22 मार्च को विश्व जल दिवस आपका मनाया जाता है, तो ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कुछ उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। उसके बाद आता है जल की मांग। जल की मांग क्या होती है, तो जल जो होता है प्र, प्र, जो प्रकृति की सभी प्राणियों को एक अनुपम व मुक्त भेंट है, जो है कि मुक्त भेंट है, ठीक है। यह तरल ठोस गैस के रूप में जो है कि इस ग्रह पर बड़ी मात्रा में दिखाई पड़ता है, यानी पृथ्वी पर अवेलेबल है ठोस, द्रव और जो है कि गैस के रूप में, ठीक है। कुछ कुल पानी जो होता है उसका नब्बे प्रतिशत जो भाग होता है सागरों में, समुद्रों में भरा पड़ा है। और दो परसेंट की अगर बात करी जाए तो आपका ध्रुवों पर, हिम नदियों में, और पॉइंट सिक्स टू परसेंट की बात करी जाए तो वो भूमि के अंदर, यानी भूमि के अंदर भौम जल के रूप में पड़ा हुआ है। शेष आपका जो बचता है पॉइंट थ्री एट परसेंट वो सतह पर है, यानी सरफेस पर है। जैसे जो नदी होती है, झीलें होती हैं, पोखरों में जो वाटर होता है उसको कहते हैं सतही पानी, तो उस, उसमें जो है कि पॉइंट थ्री एट परसेंट ही सिर्फ वाटर है। धरती का जो मानव होता है अपनी सत्तर प्रतिशत जल मांग जो होता है सतही पानी से, और शेष तीस प्रतिशत जो होता है भौम जल दोहन से पूर्ण करता है। यानी जो उसकी मांग होती है, एक व्यक्ति जो होता है उसका मांग जो होती है तो उस मांग का जो सेवेंटी प्रतिशत वाटर होता है वो जो है कि जल मांग जो होता है सतही पानी से, और शेष जो तीस परसेंट आपका वाटर होता है वो भौम जल दोहन से पूर्ण करता है, ठीक है। जो विश्व स्वास्थ्य संगठन है डब्ल्यू एच ओ प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 140 लीटर पानी की पूर्ति की संतुष्टि करता है। ये वाटर भी हम देखेंगे किस तरीके से यहाँ पे कितना वाटर, कितना कितना वाटर जो है कि बताया गया है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे ऐसा कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है। जो जल की विशिष्ट घनत्व होता है, स्पेसिफिक ग्रेविटी जो जल का होता है एक होता है, कितना होता है, एक होता है। अब पारा की बात करी जाए तो स्पेसिफिक ग्रेविटी तेरह दशमलव पाँच ली जाती है। ताज़ा जल है, ताज़ा जल का भार जो होता है एक हज़ार के जी प्रति घन मीटर लिया जाता है। और शुद्ध जल खुली हवा में समुद्र तल पर सौ डिग्री सेल्सियस पर उबलने लगता है, खोलने लगता है। समुद्र तल से प्रत्येक एक सौ अंठावन मीटर की ऊंचाई पर पानी का उबाल तापमान एक डिग्री जो है कि फ़ारेनहाइट घटता चला जाता है और तापमान बढ़ने के बढ़ने के बढ़ने पर जो है कि पानी का भार घटने लगता है। जो पाइप जल आपूर्ति के लाभ देखेंगे, पाइप जल आपूर्ति के कौन-कौन से लाभ हैं, तो पाइप में जो है कि वाटर का सप्लाई करने को जो है कि पाइप जल आपूर्ति कहते हैं, पाइप जल आपूर्ति कहते हैं। तो पाइप जो होता है जल सप्लाई में पेयजल जो होता है धातु, प्लास्टिक, कंक्रीट के पाइपों द्वारा जल स्रोत से उपभोक्ता के घरों तक पहुंचाया जाता है। एक उत्तम पाइप जल आपूर्ति व्यवस्था के निम्नलिखित जो है कि लाभ हो सकते हैं। जैसे देखिए आपका जो आपका कुआँ होता है, ठीक है, निजी जो कुएँ होते हैं या हस्त पंप से छुटकारा मिल जाती है, निजात मिल जाती है, ठीक है। तो जो प्रत्येक घरों में कुएँ खोदने अथवा हस्त पंप लगाने की आवश्यकता नहीं रहती है, उपभोक्ता पानी खींचने तथा ढोने के कष्ट से बच जाता है। तो ये इसका जो है कि पहला लाभ होता है। उसके बाद आता है कि जल की मात्रा, यानी उपभोक्ताओं को जो है कि स्वच्छ पानी जो होता है आवश्यक मात्रा में उनके निवास स्थल पर ही उपलब्ध हो जाता है। शुद्ध जल यानी पाइप जब सप्लाई का जो वाटर होता है वो शुद्ध होता है, क्योंकि वह जो है कि पाइप के अंदर प्रवाहित होकर आता है, ठीक है। तो यह जल जो होता है आपका सभी प्रकार की अशुद्धियों व रोगजनक जीवाणुओं से मुक्त होता है। ऐसा पानी जो होता है पीने से किसी जल आधारित रोग के फैलने का भय भी नहीं रहता है। अतः लोगों के स्वास्थ्य के लिए यह पानी जो होता है ठीक होता है, ठीक है। उसके बाद स्वच्छता की, स्वच्छता आता है। फोर नंबर पे क्या आता है? स्वच्छता, यानी जो फ्लश प्रणाली है और जो घर की सफाई धुलाई के लिए इससे जो है कि पर्याप्त मात्रा में पानी उपलब्ध हो जाता है, जिससे हमारे जो घर होते हैं स्वच्छ और साफ रखे जा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है सार्वजनिक जल मांग, यानी पार्क व अन्य जनरहित का, कार्यों के लिए सड़क नलों से पानी लिया जा सकता है, ये भी इसका प्रॉफिट है। उसके बाद आता है आपातकालीन जल, यानी अग्निशमन, अग्नि को बुझाने और आपात स्थिति में इमरजेंसी में जो है कि वाटर आवश्यक मात्रा में पानी उपलब्ध कराया जा सकता है पाइपलाइन से, ठीक है। तो ये व्यवस्था का ये भी एक इम्पोर्टेंट जो है कि आपका लाभ है। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है आपका जो है कि उद्योग धंधे, यानी जो आपका व्यावसायिक केंद्र होते हैं, उद्योग होते हैं, कारखाने कारखाने होते हैं, वो भी जो है कि इस पाइपलाइन व्यवस्था से पानी ले लेते हैं और उनको जो है कि पानी का प्रबंध नहीं करना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद अतिरिक्त रोजगार आता है। तो इस पाइपलाइन व्यवस्था जो होती है, वाटर सप्लाई होती है, इसके कारण जो है कि उसके निर्माण में और अनुरक्षण में जो है कि बहुत से लोगों को क्या होता है, रोजगार भी मिल जाता है। उसके बाद आता है पाइप जल आपूर्ति, वाटर सप्लाई सिस्टम क्या होता है। तो वाटर सप्लाई सिस्टम जो होता है यानी जल स्रोतों से पानी निकालना, उनका जो है कि जांच व शोधन करके पीने योग्य बनाना तथा पाइप द्वारा जो है कि उनको उपभोक्ताओं तक पहुंचाना, और ये सभी कार्य जो है कि वैज्ञानिक ढंग से करना। किस तरीके से करना? वैज्ञानिक ढंग से करना। तो इस तरह से हम करेंगे तो इसको हम कहते हैं जल आपूर्ति प्रणाली। यानी पाइप को क्या करेंगे, जल स्रोतों से जो है कि पाइप को निकालेंगे और उसका जांच करेंगे, शोधन करेंगे, उसको पीने योग्य बनाएंगे और पाइप द्वारा जो है कि उपभोक्ताओं तक पहुंचाएंगे, ठीक है। वो भी जो है कि वैज्ञानिक ढंग से ये सब काम करेंगे, तो इसको कहते हैं जल आपूर्ति प्रणाली। इसो, इसको जो है कि पाइप जल आपूर्ति भी कहते हैं। इंजीनियरिंग की वह शाखा जो घरेलू, सार्वजनिक, व्यावसायिक व औद्योगिक क्षेत्रों की पानी की मांग का आंकलन करते हैं, जल स्रोतों से पानी लेकर उपभोक्ताओं को उपलब्ध कराने तथा जल भंडारण आदि विषयों पर प्रकाश डालती है, उसको हम जल आपूर्ति प्रणाली कहते हैं। फिर आगे देख लेते हैं कि इसका नेक्स्ट जो है कि आपूर्ति, आधुनिक जो जल आपूर्ति प्रणाली है उसकी रूपरेखा क्या है।
जो मॉडर्न एज में चल रही है पाइपलाइन व्यवस्था, उसकी रूपरेखा क्या होती है, यानी किस तरीके से उसमें जो है कि कार्य किए जाते हैं। तो सबसे पहले इसमें जो है कि आपका वाटर को एकत्र किया जाता है, जल को एकत्र किया जाता है, फिर जल को उपचार तथा संयंत्रों तक पहुंचाया जाता है, फिर उसके बाद थर्ड नंबर पर उसका शोधन किया जाता है, ठीक है, यानी उपचार संयंत्रों पर पहुंचाकर उसका शोधन किया जाता है, उसके बाद पाइपलाइन से इसका जो है कि वितरण कर दिया जाता है, इसकी सप्लाई कर दी जाती है। तो सबसे पहले देख लीजिए कि जल को एकत्र करना, जल को किस तरह से एकत्र किया जाता है, ठीक है। जल प्राप्त करने के लिए यानी वांछित मात्रा में जल प्राप्त करने के लिए उपयुक्त जल स्रोतों का सबसे पहले महत्व जो है कि चयन करना सबसे महत्वपूर्ण काम होता है। यानी हमें कहाँ से पानी लेना है, हमारी जो आवश्यक पानी है वो कहाँ से हमें प्राप्त होती है होगी, इसका चयन करना एक महत्वपूर्ण कार्य है। जल स्रोत ऐसा होना चाहिए कि वहाँ से जो है कि पूरे वर्ष आवश्यकता के अनुसार पानी जो है कि प्राप्त हो सके, ठीक है। इसके लिए इसके लिए जो है कि निकटवर्ती नदी से जल लेने की व्यवस्था की जाती है अथवा अन्य स्रोत जैसे झील होते हैं, झरने हो जाएंगे, कुएं हो जाएंगे, नहर तालाब का चयन किया जाता है, ठीक है। उसके बाद आता है कि जब जब जल स्रोत जो है कि सामान्य भूमि तल से नीचे स्थित होते हैं तो पानी को ऊपर उठाने के लिए पंप का प्रयोग किया जाता है। यदि स्रोत ऊंचाई पर स्थित होते हैं तो वो गुरुत्वाकर्षण से जो है कि पानी स्वयं ही जलकल तक पहुंच जाता है। वाटर जो वर्क्स होता है, जो हमने इमेज में आपको दिखाया था वाटर वर्क्स, वहाँ तक जो है कि आसानी से पहुँच जाते हैं जब आपका स्रोत जो है ऊंचाई पर स्थित होगा। उसके बाद आता है आपका जो है कि वाटर जल को उपचार संयंत्रों तक पहुंचाना। आप जब वहाँ से वाटर निकालेंगे उसको क्या करेंगे, उपचार संयंत्रों तक पहुंचाएंगे, यानी जलकल तक उसको पहुंचाएंगे। पानी को स्रोत से उठाकर जो है कि जलकल तक ले जाने के लिए खुली नाली यानी चैनल पाइप या फिर पाइपलाइन डाली जाती है। यदि पानी दाब से प्रवाहित होता है तब पाइप द्वारा ही इसे ले जाया जाता है। अनुपचारित पानी को क्या कहते हैं, कच्चा पानी कहते हैं। अनुपचारित यानी जिसका उपचार नहीं हुआ होता है उसको कच्चा पानी कहते हैं। यह खुली चैनल से ले जाने पर कोई आपत्ति नहीं होती है क्योंकि यह पानी पहले से गंदा है, इसलिए आप उसको खुली चैनल से ले जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि जो है कि आप इसको पाइप से ही ले जाएं। उसके बाद आता है कि जल कल पर पानी का शोधन जो है कि शोधन रहेगा, यहाँ पे मिस्टेक है यहाँ पे। जो आपका जो है कि जो सतही स्रोतों से लिया गया पानी होता है वो पूर्ण रूप से शुद्ध नहीं होता है, पूर्ण रूप से शुद्ध नहीं होता है, इसको कच्चा पानी कहा जाता है, ठीक है। उपयोग से पहले इसका उपचार करना आवश्यक होता है। तो जल कल पर यानी इमेज में जो आपको ये जल कल दिखाई दे रहे हैं ये सभी क्या है, मैप किसका है, ये इमेज किसकी है, जल कल की है, यानी वाटर वर्क्स इसको बोलते हैं। तो यहाँ पर जो है कि विभिन्न प्रक्रियाओं द्वारा पानी को साफ शुद्ध किया जाता है और सभी प्रकार की जो निलंबित घुलनशील अशुद्धियाँ होती हैं उनको जो है कि अलग कर लिया जाता है तथा इसका रोगाणुनाशन भी यहाँ पे किया जाता है।
इस शुद्ध जल को जो है कि तब भूमि टैंक में इकट्ठा कर लिया जाता है और उप जहाँ से जो है कि उपभोक्ताओं को आवश्यकता अनुसार पानी पहुँचाया जाती है और जो है कि यहाँ पे पानी का संग्रह भी किया जाता है, यानी आवश्यकता पड़ने पे इमरजेंसी पे जो है कि संग्रह भी यहाँ पे वाटर का किया जाता है, जिससे आपातकालीन समय में उसका उपयोग किया जा सके। इसके बाद आता है जल का वितरण। जो अगला पॉइंट है आपका यहाँ पे फोर नंबर पे जल का वितरण है, ठीक है। जो वाटर को शुद्ध करने के बाद उसका डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है, यानी उसकी सप्लाई कर दी जाती है। तो शुद्ध जल को भंडारों से पानी को पाइपों द्वारा उपभोक्ताओं तक पहुंचाया जाता है। इसके लिए जो है कि नगर की जो सड़क होती है, जो रोड होती है, उसके किनारे किनारे पे पाइपलाइन बिछाई जाती है, यानी उसके अभिविन्यास के अनुसार इसकी किनारे के साथ साथ क्या की जाती है, पानी जो है कि पाइपलाइन बिछाई जाती है और उसके बाद ये बिछाई जाती है जो पेयजल को घर तक पहुंचाते हैं। पानी को ऊँचे क्षेत्रों तक पहुँचाने के लिए पंप की व्यवस्था की जाती है। जब आपका वाटर है, मान लीजिए यहाँ पे आपको वाटर पहले से मौजूद है, आपको पहुँचाना है, यहाँ पे ऊंचाई पहुँचाना है, तो यहाँ पे पहुँचाने के लिए वाटर का जो है कि पंप का प्रयोग किया जाएगा, ठीक है। और ये इसके विपरीत यदि आपका वाटर यहाँ पे अवेलेबल है, वाटर आपका जो है कि यहाँ पे अवेलेबल है, पहुँचाना है आपको यहाँ पे, तो ये गुरुत्वाकर्षण के कारण ही वाटर आपका स्वतः ही आ जाता है पाइपलाइन से, ठीक है। तो इस तरह से जो है कि जल का वितरण करने की इसमें व्यवस्था होती है। उसके बाद आता है कि ध्यान जो है कि उपभोक्ताओं द्वारा जल उपयोग के पश्चात पर्याप्त मात्रा में अवशिष्ट जल जो होता है नालियों द्वारा घरों से बाहर आता है। इस गंदे पानी के निकास की समुचित व्यवस्था भी इसमें की जाती है ताकि नगर जो है आपका वातावरण से दूषित, वातावरण दूषित न हो। दूषित जल की निकास, निकासी के बिना पेयजल की आपूर्ति एक अधूरा और अप्रशंसनीय कार्य माना जाता है। तो इसी जो बुक है आपका, इस बुक के सेकेंड पार्ट में आपको मिलेगा जो है कि जो आपका वेस्ट वाटर होता है उसका निपटान, ठीक है। वेस्ट वाटर को किस तरीके से हम जो है कि यूज करते हैं या उसका किस तरह से रीयूज करते हैं वो आपको इसी चैप्टर के सेकेंड पार्ट में मिलेगा। उसके बाद आता है आपका जल आपूर्ति योजना का प्रवाह आरेख, हम देख लेते हैं, छोटा सा डायग्राम है आपका। जल आपूर्ति योजना के प्रवाह आरेख में आपका आता है सबसे पहले सोर्स ऑफ वाटर, जल स्रोत आता है। जल स्रोत, वाटर सोर्स, वाटर सोर्स जो है आपके भूमिगत स्रोत हो सकता है, जैसे झरने, कुएं, रिसन गैलरी या सतही जल स्रोत हो सकता है। कोई भी वाटर लेंगे यहाँ पे हम, चाहे सतही जल स्रोतों से या भूमिगत स्रोतों से वाटर लेंगे, उसका क्या करेंगे, ट्रीटमेंट करते हैं, ठीक है, शोधन करते हैं उसका। शोधन में कई सारे प्रोसेस होते हैं, जैसे आपका वातन किया जाता है, एरेशन, अवसादन किया जाता है, सेडिमेंटेशन या फिर निस्यंदन किया जाता है, फिल्ट्रेशन और रोगाणुनाशक तथा अन्य उपचार, डिसइंफेक्शंस। ये सभी आपके प्रोसेस जो है कि शोधन के अंतर्गत किए जाते हैं।
शोधन के बाद जो है कि क्या किया जाता है, शोधन के बाद जल का जो है कि भंडारण किया जाता है, वो स्टोरेज किया जाता है। उसके बाद उसका जो है कि डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया जाता है, वितरण कर दिया जाता है, ठीक है। और वितरण करने के बाद घरों से जो है कि अपशिष्ट जल प्राप्त होते हैं, वेस्ट वाटर प्राप्त होते हैं। तो उस वेस्ट वाटर का जो है कि हम क्या करते हैं, निकासी करते हैं और निपटान करते हैं, ठीक है। तो ये निकासी और निपटान सेकंड पार्ट में पढ़ेंगे बुक के। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड बाय।